शिरी गुरू गोविन सिंग जी दे दरबार विच सिदैव चहल पैल बनी रेंदी सी इक दिन शिरी अनादपुर सैब नगर विच एक कलंदर एक पालू लेकी आया उसनों ग्यात होया कि इस नगर दे स्वामी बहुत उदार चीत हन उना सारे अनू सनमानित कर दे हन जो बहादरी दे करतब दिखानदा है अन्त उहो गुरू दरबार विच मुझूद होया अथे परातना करन लगगा कि तुसी मेरा करतब वेखो मैं विशाल काई पालू वलू मल लडाई करदा हाँ। गुरू जिने आग्या प्रदान किती एक वशेस थान उत्ते पालू दे खेड़ां दा परबंद किता जाना से पालू ने पांती पांती दे नाच वखाए अत्या खीर विच कलंदर दे नाल होया मल युद मल युदनु वे के सारे सिख सेवख हसन लगे गुरु जीनु च्योर करनवाला पाई किर्थिया बोत जोर वलो खिल-खिला के हसेया उस दी गैर मामली हंसी वे के गुरु जीने उस उते प्रशन किता किर्थिया जी तुसी जान दे हो एह पालू कौन है इस सुते किर्तिया शान्त हो के कहन लगा नहीं गुरु जी मैं सुनू किस तरह पहचान सकदा हाँ मैं कोई अंतर जामीता हाँ नहीं गुरु जी ने उसनू दस्या कि एहे पालू तो अड़ा पीता है एहे जवाब सुनके पाई किर्तिया जी बहुत व्यक्ल होया अधे गुरु जी नू कहन लगा मेरे पिता था गुरु का अरदे सेवक सान ओह तो अड़े पिता जी शीरी गुरु तेग बादर सहब जी दे समय विच वी सेवा विच रहन दे सान जिमे की तुसी जान दे हो साड़े पूर्वज कई पीडियां वल्लों सिखी जीवन जी रहन जेकर पूरन सेवकानों मरन उंपरांत पालू दा जनम ही मिलदा है ता फिर गुरु कारदी सेवा करन्दा की मुनाफा पाई किर्तिया जी दी जग्यासा अते दुविदा शान्त कर ले गुरु जी ने उननों दस्या कि तो अड़े पीता जी सेवा विच नत्ती रहन दे सान पर उनना दी दिल विच हंकार आ गया सी कि मैं स्रेश्ट सिखां इसलई ओहो जन सदारन नो अपने कोडे बचना नाल अप मानित कर दें दे सान इक दिन कुछ बैल गड़ियां जिस विच गुड लद्या होया सी इना दे चालकानू जदू पता होया कि इत्ते शिरी गुरु तेग बादर सहभ जी पर चार दोरे उत्ते आये होये हान ता ओहो तरंत अपनियां बैल गड़ियां चल्दियां होया चाड़ के दर्शनाली आये उस समय तो अड़े पिता जीनू उना ने अनुरोध कित्ता की सानूवी परशाद दें दी किर्पा करो ओहो उस समय संगद विच परशाद दी वांड कार रे सान उना ने इस मैले को चल्ले कपड़े वाले गुरुदे सिखानू कठोर शब्दा विच केहा कि पिच्चे हटके खड़े रहो वारी आणूत्ते परशाद मिलेगा पर ओहो सिख जल्दी विच सान क्योंकि उना दी बैल गड़ियां चल्दे होय अग्गे वद्दियां जा रियां सान अन्त उना ने फिर अग्गे वद्द के परशाद प्राप्त करन्दा जद्न किता इस वार तो अड़े पिता गुर्दाजी ने उना नू बुरी तरा फटकार लगाई अते केहा कि क्यों रिश दी तरा अग्गे वद्दे चले आ रहे हो ती इरज करो परशाद मिले जावेगा इस उत्ते उना सिखाने उत्ते ही गिरे होय परशाद दाइक कान चुक के बहुत शर्दा वल्लू सेवन कर लेया अते जानदे होंदे किहा कि असी रिश नहीं तुसी रिश हो जो पगत जनानाल अप अद्दर सुभा कर दे हो बस ओही स्राप तो अड़े पीतानू पालू जनम विच मर्नों ब्रंत लैयाया पत ओहो गुरू दे सीख सेन इसलाई होन चंगे करम फल दे कारन गुरू दरबार विच मुझूद होय हान एहे वारता सुनके पाई किर्तिया जी गुरू जी दे चरना विचे लेट गए अते परात्ना करन लगए कि हे गुरू जी कीमेवी होये मेरे पीता जीनू माफ करके मुक्ती परदान करो गुरू जी ने पगद दे अनरोद दे कारन उस कलंदर वल्लू ओहो पालू खरीद लिया अते कड़ा परशाद तियार करवाके सारी संगत नू उस दे कल्यान ली अरदास करनू किया जेवे ही अरदास खतम होई अते पालू नो परशाद खुआया गया जेवे ही पालू ने परशाद दा सेवन किता ओह कुछ देर वेची ही स्रीर त्याग गया अते बैंखुट तामनो चला गया गुरु जिने उस पालुदा मुनुक्खा दी तरा अन्तम संस्वार कर दिता सुसाथ संगजी इन्सान नो सेवा करदे समे वी शान्त पाव अते प्रेम पावलू सेवा करनी चाहिदी है सेवा करदे समे किसे नो अप शबद भी नहीं बोलने चाहिदे वरना सेवा फले पूत नहीं होंदी